दलाल साहब, जो आपने कहा कि पूरा ख्याल रखना है, भाई मैं तो वैसे ही रखना पड़ा, आपका भी ख्याल रखूंगा, पलवल जिले का भी ख्याल रखूंगा, मैं तो भाई रिश्तेदारी भी है, हैं? तो, तो पूरा पलवल के, क्योंकि पलवल एक ऐतिहासिक जगह है।
दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद है Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। राजनीति के अंदर हर बात के मायने होते हैं। राजनीति के अंदर जो भी इशारे किए जाते हैं उसके पीछे कोई ना कोई राज होता है, कोई ना कोई बात होती है। राजनीति के अंदर आपको जो कुछ दिखाई देता है उस सब के पीछे कहीं ना कुछ कहीं कुछ चल रहा होता है। और जो सियासी लोग होते हैं, सियासी जमा घटा जो लोग करने वाले होते हैं, वो फिर उन बातों के अपने हिसाब से मायने निकालते हैं कि आखिर कारण क्या रहा होगा। आपसे सारी बात का जिक्र आज इसलिए कर रहा हूं कि कल भूपेंद्र सिंह हुड्डा पलवल में थे। haryana के पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा, सीएलपी के लीडर भूपेंद्र सिंह हुड्डा, congress के बहुत बड़े नेता हैं भूपेंद्र सिंह हुड्डा। कल वो पलवल आए थे और पलवल में कार्यकर्ता सम्मेलन था। कार्यकर्ता सम्मेलन उपस्थिति के लिहाज से बहुत बेहतरीन कहा जा सकता है। उसके अंदर जो भीड़ थी वो बता रही थी कि लोगों के मन में, खासकर जो पलवल विधानसभा क्षेत्र के लोगों के मन में congress के प्रति उत्साह है। और इस सबको देख करके bhupinder singh hooda भी गदगद थे। अपना संबोधन जो दिया, उनका संबोधन भी था और वो कह रहा था, संबोधन के अंदर उन्होंने कहा था कि पलवल वाले अगर मेरा मान रखेंगे, पलवल वाले सरकार बनाएंगे तो फिर पलवल का पूरा मान रहेगा। लेकिन इस सब के बीच में एक अंदाज था भूपेंद्र सिंह हुड्डा का। भूपेंद्र सिंह हुड्डा का अंदाज वो था कि वो अपने भाषण देते हुए उनके बराबर में karan singh dalal खड़े हुए थे। karan singh dalal bhupinder singh hooda के नाते में समधी हैं। भूपेंद्र सिंह हुड्डा के भाई की बेटी का विवाह हुआ है karan singh dalal के बेटे से। ये आप सभी जानते हैं, सियासी लोगों को पता है कि karan singh dalal और भूपेंद्र सिंह हुड्डा की नज़दीकी रिश्तेदारी है। karan singh dalal दक्षिण haryana के और खासकर जिले पलवल के एक वजनदार रसूखदार नेता हैं, ये भी तय है, पांच बार के विधायक हैं। तो bhupinder singh hooda जब बोल रहे थे, जब भाषण दे रहे थे, तो उन्होंने karan singh dalal की तरफ हाथ जोड़ते हुए कहा कि मैं पूरा ध्यान रखूंगा। आप इस अंदाज को देखिए एक बार।
दलाल साहब, जो आपने कहा कि पूरा ख्याल रखना है, भाई मैं तो वैसे ही रखना पड़ा, आपका भी ख्याल रखूंगा, पलवल जिले का भी ख्याल रखूंगा, मैं तो भाई रिश्तेदारी भी है, हैं? तो, तो पूरा पलवल के, क्योंकि पलवल एक ऐतिहासिक जगह है।
तो karan singh dalal की तरफ उन्होंने कहा, हाथ जोड़ करके कहा कि मैं पूरा ध्यान रखूंगा, पलवल का भी पूरा ध्यान रखूंगा, आपका भी पूरा ध्यान रखूंगा, सबका पूरा ध्यान रखूंगा, राज आ जाएगा तो। और उस बात पर karan singh dalal मुस्कुरा दिए, हंस रहे थे, हंसी आ गई उनको। मुस्कुराहट भी कुछ कहती हैं। मैंने आपको बताया कि हर अंदाज कुछ कहता है। जो अंदाज भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी का था वो भी कुछ कह रहा था, और जो अंदाज karan singh dalal का था वो भी कुछ कह रहा था। और सियासी लोग इसके पीछे का जो गणित है उसको समझने और समझाने की कोशिश में लगे हैं। अब वो बात इत्तेफाकन थी कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने हाथ जोड़ करके कहा मैं आपका ध्यान रखूंगा। और वैसे भी सामाजिकता जहाँ जाती है, जहाँ समाज की बात आती है, तो फिर समाज की बात में ये कहा जाता है कि जो लड़की वाले होते हैं, क्योंकि जो भूपेंद्र सिंह हुड्डा और karan singh dalal की जो रिश्तेदारी है, मैंने आपको बता ही दिया कि karan singh dalal के बेटे के साथ भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी के भाई की बेटी का विवाह हुआ है। उसके अंदर जो लगन थी, जब karan singh dalal के बेटे दीपकरण का रिश्ता हुआ था, जो लगन का कहा जाता है, सिक्का दिया जाता है, वो था, या सारी रस्मों रिवाज जो पूरी की थी वो भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी ने पूरी की थी। जब ये रिश्ता हुआ उस समय भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी haryana के मुख्यमंत्री थे और karan singh dalal congress के विधायक। आगे जब बढ़ते हैं बात, तो मैंने आपको बताया कि समाज के नाते जब बात चलती है तो फिर कहा जाता है कि भाई लड़की वाले जो हैं वो लड़के वालों का मान सम्मान करने के लिए हाथ जोड़कर उनका अभिवादन किया करते हैं। और वैसे भी हाथ जोड़कर अभिवादन करना समाज के नाते एक बहुत बड़ी परंपरा मानी जाती है हमारे, खासकर हमारी संस्कृति के अंदर। अब बात आ जाती है इसकी राजनीति की, तो सामाजिक बात हुई, इसके राजनीतिक मायने क्या हैं, इसका राजनीतिक कारण क्या है। तो मैं आपको बताता चलूं कि जो रिश्तेदारी तो है ही karan singh dalal और भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी की, 10 साल से haryana में congress सत्ता में नहीं है। 10 साल से भूपेंद्र सिंह हुड्डा 10 साल पहले haryana के मुख्यमंत्री थे, लगभग पौने 10 साल पहले 2 टर्म लगातार मुख्यमंत्री रहे वो। 2005 से और 2014 तक लगभग पौने 10 साल तक भूपेंद्र सिंह हुड्डा haryana के मुख्यमंत्री रहे। और अब राज भारतीय जनता पार्टी का है। अब 2024 नज़दीक है और इस चुनाव के अंदर जहां congress के लिए चुनौती है कि अपना शासन वापस लाना है, तो भारतीय जनता पार्टी के लिए है कि अपना शासन बचाना है। खैर, मैं जिस बात पर आ रहा हूं वो karan singh dalal और भूपेंद्र सिंह हुड्डा की है, वहीं वापस आपको ले चलता हूं कि जो अंदाज था भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी का और उसके जब सियासी मायने निकाले जाते हैं तो फिर इसके लिए आपको मैं ले करके चलता हूं आज से ठीक 3 महीने पहले, जब लोकसभा चुनाव के लिए congress की टिकटों का ऐलान हुआ।
karan singh dalal फरीदाबाद लोकसभा के लिए कैंडिडेट की तैयारी कर रहे थे, लोकसभा के प्रत्याशी होना चाहते थे congress का। इसके लिए karan singh dalal लगभग डेढ़ दो साल से सक्रिय थे पूरे फरीदाबाद लोकसभा के अंदर। उनको आश्वस्त भी बहुत थे karan singh dalal कि उनको टिकट मिलेगा, पूरी तरह से आश्वस्त थे। लेकिन जब टिकट वितरण हुआ, यानी कि आप ये माने कि जो टिकट मिला महेंद्र प्रताप को मिला, congress के कैंडिडेट जो हुए karan singh dalal के स्थान पर चौधरी महेंद्र प्रताप को टिकट मिला। चौधरी महेंद्र प्रताप को जो टिकट मिला और congress की जो लिस्ट आउट हुई वो आधी रात को लिस्ट आउट हुई थी, यानी कि ग्यारह दस साढ़े दस ग्यारह बजे के आसपास। और वो उस लिस्ट आउट होने के बाद में एकदम से जैसे फरीदाबाद की राजनीति के अंदर एक भूचाल आ गया था। karan singh dalal बहुत नाराज हुए थे। karan singh dalal ने एक पंचायत भी की थी और आखिर में मान गए थे वो महेंद्र प्रताप के लिए, चौधरी महेंद्र प्रताप का समर्थन भी किया। लेकिन इस सब के बाद पर्दे के पीछे की जो राजनीति थी वो बड़ी अजब गजब थी। उस राजनीति के अंदर काफ़ी कुछ था, उस राजनीति के अंदर रुसवाई थी, उस राजनीति के अंदर शिकवा था, उस राजनीति के अंदर क्षोभ था, उस राजनीति के अंदर प्रतिशोध था, उस राजनीति के अंदर पर्दे के पीछे बहुत कुछ चला था। और karan singh dalal की नाराजगी जो congress का, खासकर bhupinder singh hooda जो परिवार और खासकर हुड्डा गुट, उसके लिए बड़ी नागवार चल रही थी, नागवार साबित हो रही थी। चुनाव के दौरान में karan singh dalal पूरी तरह से दूरी बनाए रहे। bhupinder singh hooda जब चुनाव प्रचार करने आए थे फरीदाबाद लोकसभा के अंदर और पलवल जिले में उनके कार्यक्रम थे, लेकिन karan singh dalal की किसी भी कार्यक्रम में मौजूदगी नहीं रही। karan singh dalal का गुस्सा भी इस, उस समय इतना जोर से था कि वो सार्वजनिक रूप से कह देते थे किसी बात को भी, और उस सब को लेकर के तमाम प्रकार के कयास लगाए जाने लगे। दोस्तों, राजनीति के अंदर कुछ भी संभव है। फिर वो दौर आया कि जब राजनीतिक चर्चाएं, राजनीतिक गलियारे में कुछ इस प्रकार की बातें चलने लगी कि karan singh dalal की जो नाराजगी है वो खत्म होने का नाम नहीं ले रही। और ऐसा भी कई बार राजनीतिक गलियारों में चर्चाएं चली कि क्या karan singh dalal congress छोड़ सकते हैं। ऐसी भी चर्चाएं चली कि भारतीय जनता पार्टी और karan singh dalal के बीच में कहीं कुछ पक रहा है, चल रहा है। हालांकि ना पुष्टि karan singh dalal ने की उस समय, ना पुष्टि भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने की। लेकिन दोस्तों, जहां आग होती है धुआं वहीं होता है, जहां चिंगारी होती है वहीं ज्वाला होती है। जब ये सारी बातें चल रही थी तो फिर सियासी गलियारे में बात चलती थी कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो है, कहीं ना कहीं कुछ तो चल पक रहा है, बन पक रहा है, कुछ तैयारी चल रही है। और इन सब के बीच में karan singh dalal अस्वस्थ थे उन दिनों और उनकी एक सर्जरी का समय आ गया। उनकी एक सर्जरी हुई और सर्जरी के बाद में karan singh dalal के घर में मिजाज पुरसी करने के लिए फरीदाबाद निवास पर bhupinder singh hooda पहुंचे और बात शुरू हो गई कि जो रिश्तों पर बर्फ जम गई थी उसको पिघलाने की।
और अब जब कल का वो माहौल था, जब karan singh dalal ने कार्यकर्ता सम्मेलन का आयोजन किया, तमाम वक्ताओं ने कहा, तमाम वक्ता जो वहाँ मंच पर मौजूद थे, सभी वक्ताओं ने karan singh dalal के लिए ये कहा कि भाई दक्षिण haryana के असरदार नेता, पलवल ज़िले के असरदार नेता। और फिर भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी ने जब अपना संबोधन दिया तो भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने अपने संबोधन में कहा कि karan singh dalal जब हमारे साथ है, इतने बड़े नेता हैं, तो फिर हम पलवल ज़िले की तीनों सीटें जीतेंगे। और फिर वो अंदाज़ जो मैंने आपको बताया वीडियो के शुरू में आपको दिखाया भी कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने हाथ जोड़ते हुए कहा कि भाई आप हमारा ध्यान रखना, हम आपका पूरा ध्यान रखेंगे। और उसी बात के जो मैंने आपसे बताया कि सियासी गलियारों में चर्चा चल पड़ी, ये एक तो कारण ये हो सकता है कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी कह रहे हो। आपको एक बात और जोड़ते चलें दोस्तों, यहाँ एक बात साथ जोड़ना जरूरी है। आपको ध्यान होगा जब किरण चौधरी ने लोकसभा चुनाव के ठीक बाद में भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन की थी, congress छोड़ी थी, और आपको ध्यान होगा कि उसी समय चर्चाएं चली थी कि किरण चौधरी के साथ में दो बड़े नेता और आ सकते हैं। नाम चला था कुलदीप शर्मा और karan singh dalal का भी। आपको ध्यान होगा कि कुलदीप शर्मा के कार्यक्रम में पहुंचे थे भूपेंद्र सिंह हुड्डा और कहा था कि कुलदीप शर्मा आपको मैं पार्टी आप छोड़ोगे नहीं और आप छोड़ना चाहोगे तो मैं छोड़ने दूंगा नहीं। और कुछ ऐसा ही बात, यही अंदाज कुल कुछ कल पलवल में था जब उन्होंने ये कहा कि मैं आपका पूरा ध्यान रखूंगा। और राजनीतिक गलियारों में चर्चा चल पड़ी कि वो जो कहीं कड़वाहट थी, कोई कमी थी, कोई बात थी, कोई गिला शिकवा शिकायत थी, उन सबको दूर करने के लिए भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने एक पहल कर दी ताकि congress को और मजबूत किया जा सके। वैसे आपको क्या लगता है कि क्या जो karan singh dalal के मन में गुस्सा था वो आज भी होगा या वो खत्म हो चुका है? आपको क्या लगता है कि जो भूपेंद्र सिंह हुड्डा का ये अंदाज था, क्या वो ये बताने के लिए काफ़ी था कि वो अपनों को मनाने के लिए अगर कोई रूठ जाए तो कुछ भी कर सकते हैं? क्या भूपेंद्र सिंह हुड्डा का जो वो अंदाज था वो ये बताने के लिए काफ़ी था कि haryana में congress को मज-, की मजबूती के लिए भूपेंद्र सिंह हुड्डा अपने साथियों को कहीं दूर नहीं होने देंगे? कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं और जुड़े रहे इस प्रकार के वीडियोस के लिए हमारे साथ। देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।